नमस्कार, DD Rajasthan के VISHESH KARYAKRAM - MHARO RAJASTHAN में आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले आप सभी को राजस्थान दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। हमारे देश का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा प्रदेश है राजस्थान। अपनी कला, संस्कृति और पर्यटन के क्षेत्र में एक अलग मुकाम रखता है राजस्थान। विश्व मानचित्र में बहुत ही जाना पहचाना प्रदेश है हमारा राजस्थान और देश का इकलौता प्रदेश है जो अपने मेहमानों को, अपने पाहुनों को पधारो म्हारे देश कहकर मेहमान नवाजी का न्योता देता है। आज के इस राजस्थान दिवस से विशेष प्रोग्राम में बातचीत के लिए हमारे बीच मौजूद हैं राजस्थान की जानी मानी पर्यटन, कला और संस्कृति कर्मी तृप्ति पांडे जी। तृप्ति जी, कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तृप्ति जी, सबसे पहले तो मैं दर्शकों को बताना चाहूंगी, जैसे कि आप सब जानते हैं, तृप्ति जी हमारे राजस्थान की सांस्कृतिक एम्बेसडर हैं, साथ ही साथ आप लेखक हैं राजस्थान के हेरिटेज पर, राजस्थान के लोक संगीत और बहुत सारी ऐसी कलाओं पर आपने पुस्तकें लिखी हैं और लगातार इनका रिसर्च जारी है। तृप्ति जी, हम राजस्थान दिवस के इस उपलक्ष्य में सबसे पहले तो यही जानना चाहेंगे कि राजस्थान का गौरवशाली इतिहास रहा है, ये स्थापना दिवस मनाने के पीछे भी एक बहुत लंबी यात्रा है, तो क्यों ना दर्शक जाने कि इसके इतिहास के वो मुख्य बिंदु कौन से हैं जो आज की युवा पीढ़ी को भी जानने बेहद जरूरी है।
देखिए, इतिहास में जितना गहरा आप जाएंगी उसके लिए तो आपको बड़े सारे कार्यक्रम करने पड़ेंगे, पर लोगों को मैं सिर्फ इतना बताना चाहूँगी कि हमारे जो प्रदेश की भूमिका रही है और जो हमारे जो पुराने राज राजा लोग थे, उनके जो राज्य थे, उन सबको एकीकृत किया गया जब हमारा देश आज़ाद हुआ और फिर राजस्थान बना।
जी जी
तो जिसको हम लोग पहले राजपूताना के रूप में जानते थे, क्योंकि सारा शाही प्रदेश था, सारे राजपूत हमारे ज़्यादातर राजा थे, पर जैसे राजस्थान बना तो अब उसका इतिहास इतना गहरा है कि आपको उसके बहुत पीछे तक जाना पड़ेगा। यदि आप बिल्कुल प्राचीन इतिहास में जाएंगे तो आपको कालीबंगा जाना पड़ेगा।
बिल्कुल।
यदि आपको मुगल इतिहास में आना पड़ेगा तो आपको चित्तौड़गढ़, कुंभलगढ़ ये सब देखना पड़ेगा। जब आपको ये देखना है कि आधुनिक, जस सोचे कि जब ब्रिटिश लोग आने लगे तो अजमेर का कर्नल टॉड का राजस्थान आना, तो राजस्थान जो है वो बहुत पुराना इतिहास रखता है और उसको जानने के लिए सबको एक ही बात कह सकती हूँ कि आज यदि राजस्थान दिवस अपन मना रहे हैं तो आप सब तभी मना पाएंगे जब आप अपना इतिहास पढ़ेंगे और अपने को गौरवान्वित महसूस करेंगे।
बिल्कुल। जी। बिल्कुल।
और हम सिर्फ हमारे राजस्थान की बात नहीं करेंगे, हम कहेंगे आपनो राजस्थान।
आपनो राजस्थान, बिल्कुल बहुत अहम तृप्ति जी। हम जानना चाहेंगे कि राजस्थान विकास यात्रा चल रही है, इसको आप किस नज़र से देखती हैं, क्या तैयारियां हैं, कैसी विकास यात्रा चल रही है राजस्थान की?
देखिए, विकास की यात्रा तो अनवरत है, वो तो चलनी ही चाहिए और चल रही है।
बिल्कुल।
पर चूंकि आपने मेरा जो तारुफ कराया, जो मेरा परिचय दिया है, उसमें आपने कहा कि कला, संस्कृति और पर्यटन, तो मैं सोचती हूँ हमको पर्यटन से चर्चा करनी चाहिए, क्योंकि विकास के जो मुहिम छिड़ी उसमें पर्यटन वैसे बहुत देर से आया, पर जब आया तो राजस्थान ने पूरे विश्व में धूम मचा दी।
बिल्कुल बिल्कुल।
और अब हाल ये है कि हर तीसरा पर्यटक जो विदेश से आता है वो राजस्थान आता है।
वो राजस्थान है।
और यही नहीं, जो अपने घरेलू पर्यटक हैं वो सब एक बार तो राजस्थान आना चाहते हैं और बार बार आना चाहते हैं, क्योंकि वो कहते हैं ना, जाने क्या दिख जाए वाली बात है।
बिल्कुल। जी जी।
क्योंकि यहाँ पे इतना सब कुछ है कि आप रेगिस्तान की बात करते हैं, आप महलों की बात करते हैं, बावड़ियों की बात करते हैं, मैं तो मेलों की बात करती हूँ और संगीत की बात करती हूँ और वन्य जीव और अपने आपके स्टूडियो के बहुत करीब झालाना का जंगल और वहाँ के बघेरे, तो इतनी सब कुछ चीज़ें हैं कि जो आदमी राजस्थान एक बार आता है वो बार बार आता है।
बिल्कुल। जी जी। बहुत अहम।
फिर शॉपिंग, शॉपिंग का तो कोई मुकाबला ही नहीं है, आप सब लोग जानते हैं, क्योंकि हम लोग बार बार जितनी बार बाजार जाएं खाली हाथ तो नहीं आ सकते।
बिल्कुल, वो तो है। बिल्कुल बिल्कुल। जी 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 तृप्ति जी, राजस्थान के तो कण कण में कहीं ना कहीं शौर्य है, बहुत ही गौरवशाली इतिहास है, रंग रंगीला हमारा राजस्थान है। मैं आपकी एक किताब का जिक्र यहाँ करना चाहूँगी। आपने राजस्थान के फोक म्यूजिक और डांस पर एक बुक लिखी है, वेयर साइलेंस सिंग्स। तो इस बुक को लिखने के पीछे आपका क्या मकसद था? आपने बहुत ही अच्छी ये बुक लिखी है। राजस्थान के संगीत को, राजस्थान के डांस को न सिर्फ देश में बल्कि विदेशों में भी इस बुक के जरिए लोगों ने समझा और जाना है, इसके बारे में आपसे जानेंगे।
ये किताब मेरे लिए बहुत मेरे दिल के करीब है, क्योंकि मैं आप शायद आपके लोगों को पता भी है और बहुत लोग जानते हैं, क्योंकि मैं बहुत शोज़ कंपेयर करती थी।
जी।
और सबसे बड़ी बात, राजस्थान के लिए मेरा एक मील का पत्थर जो मैं खुद कहती हूँ वो है डेजर्ट फेस्टिवल जैसलमेर में, जिसकी परिकल्पना मैंने की थी, जिसको पहली बार मैंने सोचा था, महसूस किया था, और उस सब के पीछे था राजस्थान का संगीत, राजस्थान का नृत्य, राजस्थान का खान पान, और उसमें जैसलमेर से अच्छी जगह कौन सी हो सकती थी।
जी बिल्कुल। बिल्कुल।
तो जब मैं कंपेयर करती थी तो मेरे लिए राजस्थान का संगीत और नृत्य सिर्फ देखना भर नहीं है, सिर्फ ताल ही नहीं कि अपन ने नाचा कूदा, हमारे लिए उसको महसूस करना, उसको जानना कि लंगे कौन हैं, मांगणियार कौन है, कामड़ जिनकी तेरह ताली है, या हमारे कालबेलिया जो मेरी गुलाबी जो आप लोगों की गुलाबो बन गई, वो सब लोग जैसे मशहूर हुए।
बिल्कुल। जी जी।
पर यह ज़रूरी था कि हम उन सब जातियों के बारे में, क्योंकि ये धरोहर में मिला हुआ संगीत और नृत्य है, और उनके बारे में जानें।
तो बहुत सारे
बिल्कुल। तो इसको सहेजने में आपकी इस बुक ने बहुत बड़ा अहम काम किया, क्योंकि वो बुक बहुत सारी चीज़ों को समाहित किए हुए, फोक डांस की जो यात्रा है वो कैसे शुरू होती है, कौन लोग हैं जो फोक संगीत से जुड़े हुए हैं। आज दुनिया में घूमर, कालबेलिया या फिर लंगा मांगणिया जो है हमारे राजस्थान में, उनको सब जानते हैं क्योंकि वो समृद्धशाली हमारे संगीत की परंपरा है राजस्थान की। एक और बुक का मैं जिक्र यहाँ करूँगी, पुष्कर को लेकर भी आपने बहुत अहम लिखा है। पुष्कर जैसा कि हम जानते हैं ब्रह्मा जी का मंदिर वहाँ पर है और कलर्स बहुत सारे हम समाहित देखते हैं, उस बुक के बारे में भी मैं आपसे जानूंगी।
पुष्कर का भी यही है कि पुष्कर ब्रह्मा जी की रचना है और समझिए कि जो रचयिता का मंदिर अपने यहाँ है और उसका मेला लगना, क्योंकि लोग सिर्फ ये देखते हैं कि ऊँट दौड़े या लोग इकट्ठे हुए।
बिल्कुल।
मेरे लिए पुष्कर की बहुत मान्यता इसलिए है कि वो एक ऐसी जगह है जहाँ की जो टूरिस्ट आता है वो दो एक दिन के लिए नहीं आता है, इतना अच्छा पैसा खर्च करने वाला टूरिस्ट कई कई दिन वहाँ रहता है।
बिल्कुल।
और यही नहीं, पुष्कर में एक तरफ तो उसका आध्यात्मिक पक्ष है, धार्मिक पक्ष है, दूसरी तरफ उसके मेले के रंग हैं। और आपको बता दूं, यहीं इन्हीं के टीलों में मुझे पहली बार गुलाबी यानी कि अब गुलाबो नाचते हुए और उनके गांव वालों के बीच में नाच रही थी और लोग उसको ऊपर पैसे फेंक रहे थे, और मैंने और मेरे सहयोगी श्री हेमंत सिंह जी, उन्होंने मिलकर हमने ये तय किया कि हम इसको लेकर आएंगे। और वो देखिए कालबेलिया, एक पुष्कर से एक कालबेलिया ऐसी उठी कि सारे तरफ कालबेलिया कालबेलिया हो गए।
बिल्कुल। बिल्कुल।
और अब ये सोचिए कि उस किताब को लिखने में इसलिए मेरे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है क्योंकि अब क्या है कि संस्कृति प्रतिक्षण बदल रही है और एक क्लिक आप मोबाइल पे करते हैं ना तो सोचिए आप किसी और दुनिया में चले जाते हैं।
बिल्कुल।
तो ऐसे में जो लिविंग हेरिटेज है वो खोता है। तो ऐसे में मुझे लगता है कि जब मैंने पुष्कर के बारे में लिखा तो हर हर फोटो जो मैंने खींची सालों साल, वो हर साल अलग निकली, क्योंकि कभी तो रंग बदल गए, कभी आदमी लोग अब जीन्स पहनते हैं, साफे छूट गए, पोशाकें बदल गई।
सही। बिल्कुल, पोशाकें बदल गई। जी। जी।
तो ऐसे में वो एक कल्चरल डॉक्यूमेंट भी हो जाता है कि मानिए अब तो वहाँ ट्रेन भी निकल गई। तो मैंने तो पुष्कर को सन्नाटे से रंगों में बदलते देखा है और ऐसे में मुझे वो किताब करना मेरे लिए बहुत बहुत इम्पोर्टेंट था।
जी बिल्कुल। जी बहुत है।
कितने लोग जानते हैं कि जहांगीर वहाँ आए और उन्होंने तुजुके जहांगीरी में लिखा कि ऊँट का कितना बड़ा मेला पुष्कर में लगता है।
बिल्कुल।
तो और वहाँ उनका उनकी एक बारादरी भी है जो कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के उसमें है, पर बहुत कम लोग जानते हैं।
बिल्कुल। जी।
तो कहने का मकसद यह है कि जो कुछ मैं लिखती हूँ वो एक तरह से एक डॉक्यूमेंटेशन भी होता है ताकि आने वाले लोग जो ये रंग ना देख पाएँ, कम से कम उन रंगों को किताबों से तो जी सकें।
बिल्कुल। जी बिल्कुल, प्रेमचंद जी ने कहा भी है कि साहित्य समाज का आईना है और आप राजस्थान की उस संस्कृति का एक आईना लोगों को बता रही हैं कि हमारी संस्कृति कितनी समृद्ध है। आप हेरिटेज पर लगातार रिसर्च करती रहती हैं तृप्ति जी, आपने अलग-अलग विषयों पर आपने रिसर्च किया है। आपको वर्तमान बदलते दौर में क्या लगता है कि इसके हेरिटेज को ज़्यादा संरक्षण की ज़रूरत है? क्योंकि आज हम 2023 में राजस्थान दिवस पर चर्चा कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है इसके संरक्षण पर इसको सहेजे जाने की भी ज़रूरत है, तो उसको लेकर आपका क्या नजरिया है?
देखिए, मैं आपको दो बातें बहुत ज़रूरी बताना चाहती हूँ। एक तो है निर्जीव विरासत, जैसे कि इमारतें, मंदिर, महल, इनको सहेजने में लोगों की दिलचस्पी भी है और लोग देखते भी और उसको संभालते भी हैं।
जी। बिल्कुल।
और दूसरी जिसके प्रति मैं बहुत जागरूक हूँ और मुझे बहुत चिंता रहती है, और वो है सजीव संस्कृति, लिविंग हेरिटेज।
सजीव,
अब तो यूनेस्को भी मानता है उसको।
बिल्कुल।
और अपने लिए यदि अपन उन सारे मेले त्योहारों को नहीं मनाएंगे, अपनी परंपराओं को आधुनिकता के साथ, मैं तो बाहर विदेश में पढ़ी भी हूँ, और उसके साथ भी यदि आप अपनी जो आपकी परंपराएं हैं जिनके जिनको कि आप सेलिब्रेट कर सकते हैं, मतलब कितनी आसानी से हमारे कैलेंडर में, जो कि लोग, बहुत लोग तो हमारे अपने हिंदू उसको जानते भी नहीं हैं पंचांग को, और वो यही नहीं जानते हैं कि शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष क्या होता है, और हमारे ज़्यादातर त्यौहार कैसे शुक्ल पक्ष में आते हैं और कैसे दिवाली हमारी कृष्ण पक्ष में आती है।
बिल्कुल। क्या होता है, बिल्कुल। बिल्कुल।
तो ये सब चीज़ें जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वरना आप सोचते हैं ये क्या है, कभी दिवाली अब आती है, कभी होली के दो दिन बन जाते हैं, क्या होता है, तो क्रिसमस तो एक ही दिन आती है।
जी।
पर यकायक मैं सारे कैलेंडर में एक नया त्यौहार देखती हूँ और वो है चौदह फरवरी वैलेंटाइंस डे, अब तो कैलेंडर में भी लिस्टेड है।
जी, जी।
तो मैं कहती हूँ प्रेम बहुत बड़ी चीज़ है, पर प्रेम को आप अपने जीवन से प्रेम करिए, अपनी परंपराओं से प्रेम करिए, अपने रंगों से प्रेम करिए।
जी, जी।
आप मुझे बताइए कि जब मैं मेले त्यौहार में किसी अच्छी कन्या को, सुंदर कन्या को, किसी फटी हुई जीन्स को बड़े सारे पैसे खर्च करके खरीदते देखती हूँ तो मेरा दिल तो दुखता है।
जी, लगता है कि हमारे राजस्थान की परंपरा और संस्कृति की ओर थोड़ा ध्यान देना भी जरूरी है।
बिल्कुल बिल्कुल, कम से कम देखिए क्या है कि सब लोग आ, हर जगह in Rome you have to be Roman.
जी।
हाँ, कुछ चीज़ें आप बीच पे पहनते हैं, कुछ चीज़ें आप शादी उत्सवों पे पहनते हैं, कुछ यदि कितना अच्छा लगता है।
यस, यस।
मैं तो तीज में लहरिए का इंतज़ार करती हूँ।
बिल्कुल। और राजस्थान के रंग, यहाँ का बंधेज, यहाँ के जितने भी आ, कलर हैं, आप कितने कोई से भी प्रदेश के किसी भी इलाके में चले जाएं, अलग रंग आपको वहां मिलेंगे। और वो जी, जी, जी।
आप मैं आपको रंगों से बात बताऊं कि मेरा एक बहुत बड़ा काम है जिसे अभी कम लोग यहाँ जानते हैं, और वो है मेरी ओढ़नियों पे रिसर्च। वो मेरी अपना स्वांतः सुखाय काम था, क्योंकि मैं रंगों को बदलते देख रही थी, प्रिंट्स को बदलते देख रही थी, लोगों को देख रही थी कि वो सिंथेटिक पे आ रहे हैं।
जी।
तो मैंने जब वो ओढ़नी को इकट्ठा करना शुरू किया तो आपको बताना चाहूँगी कि वो ओढ़नियाँ जो थी वो फिर फेस्टिवल ऑफ इंडिया में भी प्रदर्शित हुई और म्यूजियम्स में गई और मैं उनको किसी को बेचती बाचती नहीं हूँ, वो कोई फैशन शो नहीं है, वो एक कल्चरल जर्नी है टेक्सटाइल से कि कौन सा रंग, फागनिया है तो फागनिया सफ़ेद और लाल होता है, पचरंगा है तो कौन सा है, पोमचा है तो कौन सा है, और लहरिए तो अब कितने किस्म के लहरिया है, यदि भोपाल शाही लहरिया है, समुद्री लहरिया है, तो कितने ही नाम हैं।
वो आपके जी जी। पोमचा है तो कौन सा है? जी। पीला पोमचा बहुत सारे रंग हैं। बिल्कुल। बिल्कुल।
आप फैशन तो करते हैं, पर मैं तो अपने प्रिंटर के पास भी जाती हूँ, ब्लॉक प्रिंटर के पास भी जाती हूँ और चूड़ी वाले के पास जाती हूँ तो उसे कहती हूँ हाँ भाई थोड़ी रंग बिरंगी चूड़ी देना ज़रूर से, तो ऐसा भी करती हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल।
कहने का मकसद ये है कि सजीव संस्कृति को जीवित रखना, और एक बहुत बड़ी बात कि अब लोग शादी वगैरह में डीजे को यूज़ करते हैं ना, तो अब गाने तो सब पॉपुलर हो जाते हैं, आप डांस के लिए कोरियोग्राफर लगाते हैं, वो सारे डांस फिल्मी लगते हैं।
फोक म्यूज़िक की जी।
आप कोई भी चीज़ स्वतः नहीं करते, स्पॉन्टेनियस है ना, और वो गाने, गानों की सारी विरासत खो जाएगी क्योंकि लोग रिकॉर्डेड भी करेंगे, तो वो सब चीज़ें जो है ना।
बिल्कुल। जी बिल्कुल। तो उसको सहेजे जाने की खासी ज़रूरत है। आपने प्रेम का ज़िक्र किया तृप्ति जी, और प्रेम का ज़िक्र जब आता है तो कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि हमारा साहित्य बहुत समृद्धशाली है, उसको के, के, मतलब शब्दों में पिरोना वो बहुत अहम है।
जी।
आपकी 2023 में एक नई बुक आई है द हाफ़ एम्प्रेस, जो कि महाराजाओं की प्रेसी को लेकर वो बुक है, तो इसके बारे में कैसे ख्याल आया कि इस विषय पर भी लिखना है आपको?
हाँ। अरे आ, ये भी एक दिलचस्प किस्सा है।
जी।
मैं वैसे आर्ट एंड कल्चर पे लिखती रही हूँ, तो मेरी इससे पहले किताब थी India's elephants a cultural legacy, तो वो हाथियों की पूंछ पकड़कर मैंने पूरा भारत घूमा, और राजस्थान की तो बहुत बड़ी भूमिका है हाथियों के विरासत में, और अभी तो एलिफेंट विस्परर को मिल गया पुरस्कार, तो लोग मेरी किताब की चर्चा करते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल। जी जी बिल्कुल।
<laughs> तो वो मेरी पेंगुइन एक प्रकाशक है, उन्होंने जब प्रकाशित की तो उन्होंने मुझसे कहा कि तुम राजस्थान में रहती हो, तुम्हें इतने सारे किस्से पता हैं, तुम क्यों नहीं एक ऐसी किताब लिखो जिसमें इतिहास भी हो, प्यार भी हो, रंग भी हो और आ, कुछ ऐसी चीज़ लिखो।
और श्रृंगार रस लोगों के पढ़ने का बहुत ही मजेदार विषय भी होता है।
आ, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
तो मैंने मैंने वैसे उनके बारे में हिंदी में लिखा गया पर अंग्रेज़ी में नहीं लिखा गया, और ज़ाहिर है कि किसी लेडी ने तो लिखा ही नहीं था। तो मेरी एक एक स्त्री की भावना क्या होगी, और ये कहानी है रस कपूर की और सवाई जगत सिंह जी की, जो जयपुर के राजा थे।
जी बिल्कुल।
और कितने लोगों को पता है कि गैटोर है जयपुर में, छतरियां हैं जहाँ की राजाओं की छतरियां हैं, वहाँ जगत सिंह जी की छतरी नहीं है।
बिल्कुल।
पर आप नाहरगढ़ जाइए तो रस कपूर का जिक्र ज़रूर आता है, और रस कपूर के साथ जिक्र आता है जगत सिंह जी का।
तो वहाँ रस कपूर के मिलेंगे बिल्कुल। जगत सिंह।
और मैंने जब द हाफ एम्प्रेस उसको टाइटल दिया तो लोगों ने मुझसे पूछा कि तुम्हें इस किताब को लिखने से क्या मिला। मैंने कहा बड़ा सुख कि मैंने एक इतनी सुंदर महिला, इतनी विद्वान, उसको उसका वो खिताब लौटाया जो लोगों ने उसे अर्धराजन कहा था। तो द हाफ एम्प्रेस, क्योंकि उसको आमेर का वो दिया गया था आधा साम्राज्य।
जी बिल्कुल। जी।
तो कहने का मकसद ये है कि उस किताब को लिखने में फिर मैं उसके सेलिब्रेशंस, उसमें मेरी बहुत सारी चीज़ें हैं, उसका शिव के प्रति प्यार, उसका महानंदा के साथ जुड़ना, उसका बनी ठनी के साथ, तो बहुत सारी कथाओं में कथाएं हैं।
बिल्कुल।
और मुझे बड़ा अच्छा लग रहा है कि आज भी जो सोशल मीडिया है उस पर लोग बहुत पोस्ट कर रहे हैं और लोग लिख रहे हैं उसकी किताब के बारे में।
बिल्कुल। ये बहुत ही दिलचस्प किताब है, बहुत दिलचस्प।
मैं तो चाहूँगी कि आपके श्रोतागण किताब पढ़ें, क्योंकि देखिए क्या है, लेखक तो लिखता है और सिर्फ अपने पाठक के हाथ में देखकर खुश हो जाता है।
ज़रूर।
तो और ये लोग सब जो राजस्थान की गाथा सुनना चाहते हैं, तो बहुत कुछ राजस्थान की परंपराओं का मैंने जिक्र किया है।
जी बिल्कुल।
मैंने उसका जो मोतिया गुलाबी रंग जो शरद पूर्णिमा पे पहनते हैं उसका जिक्र किया है।
बिल्कुल, उस पर भी ज़िक्र
तो बहुत सी चीज़ें, आपको बहुत आनंद आएगा श्रोताओं और दर्शकों, क्योंकि मुझे लगता है कुछ देख रहे होंगे, कुछ सुन रहे होंगे, पर एक बात याद रखिए कि दूरदर्शन के माध्यम से हम कुछ दिखा सकते हैं और सुना सकते हैं।
सुन भी रहे हो। बिल्कुल बिल्कुल। तृप्ति जी, आपकी किताबों का जितना जिक्र करूं उतना कम होगा, क्योंकि बहुत सारी किताबें हैं और हर किताब में राजस्थान का बहुत सारा ऐसा हिस्सा समाहित है उन किताबों में कि अगर हम पढ़ें तो बहुत कुछ नया जानने को हमें मिलेगा। आपने विदेश में भी राजस्थान की संस्कृति को कई तरह से आपने रिप्रेजेंट किया है। जब राजस्थान का कोई व्यक्ति बाहर जाकर राजस्थान की कला, संस्कृति या यहाँ की किसी भी खास बात को रिप्रेजेंट करता है तो वो अनुभव कैसा है? क्योंकि बहुत लंबा अनुभव रहा है आपका, विदेश में आपने काफ़ी काम किया है, राजस्थान को भी एक नए आयाम तक आपने पहुंचा, वो अनुभव कैसा रहा आपका?
ये बहुत दिलचस्प है, क्योंकि देखिए जब हम लोग काम कर रहे थे तब इतना सब कुछ नहीं था कि एक मोबाइल किया और आपने फट से बात कर लिया, व्हाट्सएप पे आपने किसी का डॉक्यूमेंटेशन भेज दिया।
जी बिल्कुल।
आपको शब्दों में लिखकर बताना पड़ता था विदेश में कि ये कलाकार हैं, ऐसे आएंगे, इनकी ये खासियत है, और फिर इन कलाकारों को साथ ले जाना। ये गांव से निकले लोग थे, इनका आपस में जातिगत भी इन लोगों में होता है।
जी बिल्कुल।
ये किस्सा मैंने सुनाया था कि जब ये कालबेलिया लोग हमारे साथ थे तो लंगों ने और मांगनियारों ने उस समय जैसा था तो उन्होंने इनकार कर दिया कि यदि ये लोग खाना बनाएंगे तो हम नहीं खाएंगे।
जी बिल्कुल।
तो मैंने फिर कहा कि देखिए मैं तो ब्राह्मण हूँ, मैं आपके हाथ का भी खा रही हूँ और इनके हाथ का भी खा रही हूँ। तो कला में ना कोई जाति है ना कोई धर्म है, हम और हम सब पकाएंगे और हम सब खाएंगे, वरना जो नहीं खाएंगे वो फिर व्रत करेंगे, रोज़ा रखेंगे।
बिल्कुल। कला जोड़ती है। बिल्कुल।
<laughs> तो पर कहने का मकसद है कि शुरू शुरू में दिक्कतें थी, अब तो बहुत सब घुल मिल गए हैं, सब साथ फ्यूजन करते हैं और अब तो बड़े बड़े एक्सपेरिमेंट्स हो रहे हैं, तो अब म्यूजिशियंस की भी दुनिया बदल गई।
जी। जी।
पर हाँ, सबसे मेरा एक ही कहना है, सब कुछ करिए पर पिछला मत भूलिए, क्योंकि जो अपनी जड़ों से अलग हो जाते हैं ना, फिर वो पेड़ धीरे धीरे मुरझा जाता है।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
जड़ें जड़ें ज़रूरी हैं, क्योंकि मैं भारतीय होने का फ़ख्र करती हूँ, मैं राजस्थानी होने का तो कहिए वो मेरे एक एक खून के कतरे में राजस्थान बहता है।
बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो जी।
कल्चर की बात करूँगी तृप्ति जी मैं, हमारे यहाँ के कल्चर को महिलाओं ने कहीं बहुत ज़्यादा सींचा है।
हम्म।
हम हर दिन कोई ना कोई त्योहार मनाते हैं, घर में कोई ना कोई पूजा होती है और महिलाएं बहुत ही शिद्दत के साथ वो सारे जितने भी रस्में हैं, जितने भी रिवाज हैं, उनको बहुत शिद्दत से करती हैं। तो यहाँ के रस्मों और रिवाज जो धीरे धीरे बदलते माहौल के साथ, क्योंकि ग्लोबलाइजेशन हो रहा है, आने वाली जो युवा पीढ़ी है वो कहीं ना कहीं जुड़ाव कम हो रहा है उनका, तो उसमें कैसा बदलाव देखती हैं, उसमें क्या चीज़ की ज़रूरत है कि युवा पीढ़ी हमारे कल्चर को समझे, हमारे रिवाजों को, हमारी रस्मों को वो समझे और एक जुड़ाव महसूस करे राजस्थान की संस्कृति के साथ?
देखिए, महिलाओं का तो भारी रोल है ही है, क्योंकि ये मैं मान के चल सकती हूँ, आपकी पोशाक देख लीजिए, मेरी पोशाक, सारे रंग तो हम ही लोग भरते हैं और उनकी भूमिका को तो हम नकार ही नहीं सकते और इनफैक्ट वही कर्णधार हैं, वही इस सारी ध्वज की वाहक हैं।
बिल्कुल। जी बिल्कुल, बंधेज। जी बिल्कुल। बिल्कुल।
और ऐसे में जो युवा पीढ़ी है यह बचपन से जुड़ना चाहिए, क्योंकि जब आप उनको हेलो मम्मी हेलो डैडी कविताएं सुनाते हैं, इंग्लिश में पोइट्री पढ़ो, आप सब लोग यही करना चाहते हैं। मैं ही चाहती हूँ कि अंग्रेज़ी तो वो अपने आप सीख ही जाएंगे।
जी बिल्कुल।
और आने वाला समय ऐसा है, आप मोबाइल पकड़ाते हैं, आप उससे कहते हैं कार्टून देखो, क्यों ना उसे कहानी सुनाएं, क्यों ना उसे परी लोग दिखाएं, क्यों ना उसे त्योहारों के बारे में बताएं।
जी
हर त्यौहार के पीछे एक सुंदर कहानी है। हम लोग भैया दूज करते हैं, हम यूपी से आते हैं वैसे, पर हम बड़े पैदा यहीं हुए तो हम राजस्थानी हो गए, पर कुछ त्यौहार हमें हमारी माँ और हमारे परिवार से मिले।
बिल्कुल।
तो भैया दूज में चाहे हमारे भाई ना भी हों यहाँ पर, तब भी हम वो मानना मानते हैं। उसमें सब कुछ जो आता है कि इसमें गंगा जमुना है, इसमें सात भाई है, एक बहन है, तो वो जब तक आप अपने बच्चों से नहीं करवाएंगे तब तक वो नहीं सीखेंगे। फिर उनको मत कहिए कि तुमने कुछ नहीं सीखा या तुम बैठते नहीं हो। शुरू से त्यौहार साथ मनाइए, घूमिए, पर जो त्यौहार है ना वो अपने परिवार के साथ मनाइए, क्योंकि जब परिवार में रिश्ते होते हैं, और जो ये नहीं है कि मी एंड माइन, कि मैं और मेरे बच्चे, और वो मौसी, हम लोग तो मौसी बन के बड़े खुश हैं, और बुआ, इन सब के जो रिश्ते हैं उनमें जो नाता है, रिश्ता नाता है, उस सबको सेलिब्रेट कीजिए।
जी बिल्कुल, जी बिल्कुल।
और छुट्टियों में ज़रूर घूमिए, विदेश जाइए, सब जगह जाइए, पर अपना देश घूमिए और अपने देश से पहले राजस्थान घूमिए।
राजस्थान
मैं आपको दावे के साथ कह सकती हूँ कि न जाने कितने म्यूजियम्स होंगे जिसमें हमारे प्रदेश के लोगों ने अभी तक पैर भी नहीं रखा होगा।
बिल्कुल। बहुत अहम, बहुत अहम।
तो यहीं से शुरुआत कीजिए, सिटी म्यूजियम जाइए, सेंट्रल म्यूजियम जाइए, पार्क देखिए और जंगल जाइए, पर म्यूजियम इसलिए देखिए कि आपको अपनी विरासत का एहसास होगा।
जी बिल्कुल। जी बिल्कुल। जी बिल्कुल, बहुत अहम कहा। एक भारत श्रेष्ठ भारत, ये जो हमारा देश है बहुत सारी विविधताओं के बाद भी एक है।
हम्म।
और जैसा आपने कहा कि हम जितना भी घूमना चाहते हैं पहले अपने प्रदेश को घूम लें, अपने प्रदेश को जान लें, तो उसकी जड़ों से जुड़ाव और गहरा हो जाएगा। आपकी नज़र में क्या लगता है कि राजस्थानी संस्कृति कहीं ना कहीं सौहार्द बढ़ाने वाली है, प्रेम और एकता का भाव बढ़ाने वाली है, तो इस तरह की संस्कृति को कितना ज़्यादा और आगे बढ़ाने की ज़रूरत है इस बदलते माहौल में, चाहे वो डिजिटलाइजेशन डिजिटल युग हो या फिर आने वाली जो बदलाव हम देख रहे हैं, ग्लोबल लेवल के जो बदलाव देख रहे हैं, सब कुछ डिजिटल प्लेटफॉर्म पे आ रहा है, तो इसको कितना आगे बढ़ाने की जरूरत है?
देखिए, डिजिटल हो, मशीन हो, कुछ भी हो, इंसान की भावनाएं उस पर हावी रहेंगी।
बिल्कुल।
और आप किसी भी तरह से, क्योंकि आप सारी दुनिया के साथ हो जाएं, फेसबुक पे यदि हज़ार दोस्त होंगे और बगल में एक रिश्तेदार नहीं होगा तो आप अपने आप को अकेला पाएंगे, क्योंकि वो थोड़ी दुनिया तो आपको अच्छी लगती है कि आपको इतने सारे लाइक्स आ गए, ये आ गया, वो आ गया, पर आप बात करना भूल जाएंगे।
बहुत
अभी आपके और मेरे बीच में जो बात संवाद हो रहा है, हमने तो सोचा भी नहीं था कि हम क्या बात करने वाले हैं। वो एक सहज प्रक्रिया है।
जी बिल्कुल।
हमारा सुनना, हमारी प्रतिक्रिया देना, ये सब डिजिटल से बहुत परे है। इसमें भी जो आपके डिजिटल चीज़ें हैं उसमें जो भी ऐप बनता है, सब कुछ है, उसके पीछे आपका दिमाग है और दिमाग में भावनाएं रहती हैं और भावनाएं दिल में बसती हैं। तो वो जब तक सब चीज़ें आप एक साथ जोड़ेंगे नहीं तो, और जो सौहार्द वाली बात है वो मैं राजस्थान के लिए ज़रूर कहूँगी कि राजस्थान वैसे जो मैंने देखा है बड़ा शांत प्रदेश है और यही शांति बनाए रखिए और वो प्यार, वो रंग, वो जो आपने हम सबको दिखाए हैं वो आने वाले सबको दिखाते रहिए।
बिल्कुल।
और यही कह, कह सकती हूँ कि राजस्थान जैसा तो कुछ भी नहीं है। किसी ने मुझसे पूछा तो लोग मुझसे कहते हैं तुम बात करती हो तो तुम्हारे हर बात में राजस्थान दो सेंटेंस के बाद आ जाता है।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो जब मैं विदेश जाती हूँ, होती हूँ मैं अंटार्कटिका में, और वहाँ बैठ के कहती हूँ आप जयपुर ज़रूर आइए, तो आप सोचिए लोग कैसा सोचते हैं और लोग खुश होते हैं।
जी बिल्कुल।
क्योंकि हम तो जब बाहर जाते हैं तो मैं तो ये सोच कर चलती हूँ कि मैं अपने जितने अच्छे कपड़े ले जा सकती हूँ वो लेके जाऊंगी और वही पहनूंगी, क्योंकि वो मेरा परिचय है, वो मेरा I card है, है ना।
राजस्थान जी। जी बिल्कुल, बहुत अहम तृप्ति जी। एक और बात जानना चाहेंगे, हमारे देश की जो परंपरा है अतिथि देवो भव, ठीक वैसे ही हमारे राजस्थान में भी हम जो घर आया माँ जाया, हम जैसा भाव रखते हैं, तो ये जो पधारो हमारे देश की जो परंपरा है ये किसी अनु किसी और प्रदेश में हमें देखने को नहीं मिलती।
हम्म हम्म।
तो बतौर आप सांस्कृतिक एम्बेसडर हैं हमारे राजस्थान की, तो आपके जरिए पूरे आम लोगों को जो ये कार्यक्रम देख रहे हैं, तो पधारो हमारे देश के जरिए आप क्या संदेश देना चाहेंगे, हमारे राजस्थान पधारिए और इसका गौरवशाली इतिहास जानिए।
<laughs> राजस्थान का अच्छा है, राजस्थान आते हुए को भी ये कहता है पधारो, जाते हुए को भी कहता है पधारो, क्योंकि ये राजस्थान की जो बोलने के तरीके हैं राजस्थान में वो काफ़ी दिलचस्प और प्यार भरे हैं। और उसमें ये है कि मैं क्या संदेश दूंगी, संदेश तो यही है कि अतिथि देवो भव तो वैसे ही है और घर आया मजा आया, तो वो तो वो तो ये मान कर चलते हैं कि पावना अपने पावना, और हमारे तो क्या पधारो हमारे देश में पावने जो आते हैं उन सबको यही है कि आप उन्हें आएंगे वो भेजेंगे, वो जब आप उनको भेजेंगे वो जाएंगे ऐसे नहीं कि वो जैसे आए थे, वो आपके अपने होकर जाएंगे।
बिल्कुल, माँ जाया, बिल्कुल पावना,
और एक बार तो उनके आंखों में आंसू आ ही जाएगा जब वो कहेंगे अच्छा जा रहे हैं, और फिर ज़रूर आएंगे वापस दोबारा, क्योंकि प्यार और अतिथि आव भगत ये सिर्फ औपचारिकता नहीं है और लोगों को पता पड़ जाता है।
जी बिल्कुल, वो दिल से होती है, बिल्कुल।
लोग मुझसे कहते हैं कि थैंक्स और प्लीज़ के आ, वैसे अनुवाद क्या है। मैं कहती हूँ संस्कृत के हिसाब से हम अनुवाद कर दें, हिंदी के हिसाब से कर दें, पर हमारी तो आंखें बोलती हैं, हमारी ज़ुबान बोलती है, हमारी गर्दन बोलती है, और वो कहती है हाँ मैं खुश हूँ, और मैं कहती हूँ नहीं मैं खुश नहीं हूँ।
जी
तो वो धन्यवाद भी यही है और प्यार भी है और प्लीज़ ये खाइए। तो ये हमारे एक्सप्रेशन जो हैं वो बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल, जो हमारे भावों में ही वो सम्मान है जो सामने वाले को दिख जाता है।
वो कुछ कुछ अनकहे शब्द, अनकहे शब्द जो आपकी बॉडी लैंग्वेज जिसको आज लोग कहते हैं, वो हमारे भारतीयों के ख़ास है, क्योंकि उसमें एक अपनापन है।
जी बिल्कुल
सिर्फ यही नहीं है कि अपन ने रख दिया खाना, अपन कहते एक और लो, है ना, तो उसमें सिर्फ एक और देना नहीं होता, वो एक और लेना और आंखों से कहना कि अरे मनोहार, राजस्थान में तो मनोहार है, ये देखिए शब्द अपने आप आया।
बिल्कुल। मनुहार, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
जो मनोहार करते हैं ना, मनोहार की तो बात ही अलग है, क्योंकि मनोहार तो बड़े प्यार से बार बार कहा जाता है कि आप तो
जी बिल्कुल। बहुत अहम तृप्ति जी, बातें कितनी भी करें हम बहुत कम लगेंगी हमें, क्योंकि इतना सारा एक्सपीरियंस है आपका, इतनी सारी किताबें हैं, राजस्थान की कला संस्कृति पर्यटन पर आपने इतना काम किया है। हम समय की कमी की वजह से बहुत सारी बातें तो नहीं कर पाएंगे, लेकिन आज जितनी भी बातें की वो बहुत ही दिलचस्प रही। आपसे मिलना बहुत दिलचस्प रहा। बहुत बहुत धन्यवाद इस कार्यक्रम में अपना समय देने के लिए।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद, दूरदर्शन का बहुत धन्यवाद, और राजस्थान दिवस की सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। खूब
देखनी है, यहाँ की मेहमानबाजी देखनी है तो एक बार राजस्थान जरूर आइए। पधारो हमारे देश। नमस्कार।
नमस्कार।